नमस्कार जहिंद आप देख रहे हैं आरेम न्यूज और मैं हूँ अमन सिंग्वत्स आपके साथ उच्छ परात्मी विद्याले बहलोलपूर दूबे पुललाक में हम मौजूद हैं आज बच्चों का परिच्छा फल वित्तित होना है तो आज हम यहां यह जानने के लिए पह बोसिस करेंगे कि विशम परिशितियों के बाद भी आज परिक्षा फल पूर्ण कर लिया जाए मार्क सीट तो अभी सासन से वैसे मिलती अभी प्राप्त नहीं लेकिन जब मिलेगी तो उसका भी कारे हो जाएगा लेकिन अभी तक प्रयास ही है कि कांपियों का मुल्यांकन करके आज साम तक छुट्टी के पहले हम लोग बता सकते हैं अपने बच्चों को क्या समस्या आ रही है कि कम से कम विद्याले में एक इंचार्ज को तो रहना ही चाहिए और सारे हमारे अध्यापकों की ड्यूटी बोर्ड परिशा में लग गई है यही एक समस्या है अगर को कोई एक रहता है तो कम से कम विद्याले की विवस्ता है सुचार रूप से चलती रहती है यही कहना थे बोर्ड परिच्छा में ड्यूटी लगी है तिन आपके यहां तीन अध्यापक हैं तीन लोगों की उसके बावजूद कैसे कितनी मेहनत के साथ परिच्छाफल आपने क ड्यूटी लगी है तो आप लोग जब अनभशते तरहते हैं तो विद्याले में कैसे पढ़ा सिछा का गारे इसके अलावा भी बोर्ड परिच्छा के अलावा भी कहीं ड्यूटी आप लोगों की लगाई गयी है लेकिन एक ड्यूटी लगी थी बिधान परिशत चुनाव म है हमारी लेकिन कल उसका प्राइटनापत्र मैंने खंड सिक्षा दिक्यारी के माध्यम से विज्वा दिया है अब उसमें देखिए कैसे बयोस्ता बनती है जबकि उसमें छे तारीक को ट्रेंग थी आठ को पाल्टीयों का प्रस्थान करना था यही बयोस्ता है लेकिन हो सकत तो अच्छा रहेगा और जहां तक सासान हमारा यह चाहता है कि विद्ध्याले में गुडवत्तापूर्ड सिख्षा दी जा सके तो उसमें एक यह सार्थक कदम होगा तो यह बहलोल पुल उच परात्मी विद्ध्याले के इंचार्ज थे जिन्होंने बताया कि इन लोगों की तीन अध्यापक इस विद्ध्याले में हैं तीनों लोगों की ड्यूटी बोर्ड परिश्छा में लगा दी गई है इसके बावजूद समय निकालकर यह लोग करके उन्हें दिया जाएगा सुक्रिया